Hello dear students, welcome back to my channel physics spc CBSE board 2024 का एक question. An object is placed 30 centimetre in front of concave mirror of radius of curvature 40 centimetre. Find the position of the image formed and the magnification of the image. Solution, एक डायग्राम के साथ डाटा लिखिए। एक कॉनकेव मिरर बनाइए। सबसे पहले एक कॉनकेव मैंने स्फेरिकल मिरर बना लिया ऐसे, ये मैंने प्रिंसिपल एक्सिस, इसकी ये पोल मानते हैं। इसकी जो रेडियस ऑफ curvature दे रखी है, ये central curvature, this is the radius of curvature, ये हमें दे रखा है 40 सेंटीमीटर। कॉनकेव मिरर की जो फोकल लेंथ होती है वो रेडियस ऑफ curvature की आधी होती है, ठीक है नहीं। हम ये सब पार एक्सियल रेज के लिए लेते हैं, तो एफ बराबर आर बाई टू, ठीक है नहीं। अच्छा, तो एफ की वैल्यू यहां से निकाल सकते हैं, ये 40, ये 2, तो फोकल लेंथ हो जाएगी 20 सेंटीमीटर। क्योंकि ये कॉनकेव मिरर है इसीलिए फोकल लेंथ माइनस के 20 सेंटीमीटर लेंगे। अपने आप जब कॉनकेव मिरर हो तो फोकल लेंथ का साइन नेगेटिव लगाते हैं, और कॉन्वेक्स मिरर हो तो फोकल लेंथ का साइन पॉजिटिव लगाते हैं, ठीक है। ये इसकी फोकल लेंथ वाला पॉइंट हो गया, क्योंकि मिड पॉइंट है रेडियस ऑफ curvature का आधा होता है, ठीक है। ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है कितनी दूरी पर, an object place 30 centimetre in front of the concave mirror. ये 40 है तो 30 करीब करीब आपका यहां हो गया, ये ऑब्जेक्ट इस जगह पर प्लेस्ड है, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट आपका प्लेस्ड है इस जगह पर, ये ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये हो गई आपकी यू पोल से दूरी, कितनी देर रखी है ये आपको 30 सेंटीमीटर। अब इंसिडेंट रे ऐसे चलेगी, सभी डिस्टेंस मेजर करते हैं पोल से, तो पोल से मेजर करेंगे तो पीओ जो डिस्टेंस लेंगे वो इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में है। जब अपोजिट डायरेक्शन में मेजर करें, इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में मेजर करें, पोल से मेजर करना शुरू करें ना बेटा, पीओ सही है, ओपी नहीं कहना, पीओ ऐसे मेजर करो, पोल से मेजर करना स्टार्ट करो। तो यू जो होगा वो इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में, इसीलिए माइनस के 30 सेंटीमीटर। जो नॉन वैल्यूज हैं उनको विद साइन लिखते हैं, और जो अननोन वैल्यू है वो साइन के साथ अपने आप निकल के आती है, उनका साइन पुट नहीं करते हैं। तो फोकल लेंथ भी साइन के साथ पुट करी मैंने 20 सेंटीमीटर। और इमेज की लोकेशन पूछ रहा है कहाँ इमेज बनेगी, है ना, तो वन अप मिरर फॉर्मूला लगा रहे हैं, वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. Mirror formula लगाना बेटा, लेंस फॉर्मूला मत लगा देना इस जगह पे, ठीक है, क्योंकि कॉनकेव मिरर है तो मिरर फॉर्मूला लगा लो। एफ की वैल्यू पुट करो माइनस के 20, वी निकालना है और यू की वैल्यू माइनस के 30।
तो माइनस के वन ट्वेंटी, देखो ये पहले प्लस हो जाएगा, फिर इसको इधर लेके आएंगे, फिर माइनस का हो जाएगा अगेन, तो माइनस के thirty is equal to one upon V. ठीक है, अच्छे गड़बड़ कर दी, यहाँ पे पहले प्लस है <laughs> प्लस तो माइनस हो जाएगा पहले, फिर इधर लेके आएंगे, पहले माइनस हो जाएगा फिर इधर लेके आएंगे तो प्लस हो जाएगा, गड़बड़ हो जाती है भी। सिक्सटी एलसीएम ले लिया तो ये माइनस के थ्री और ये प्लस के two is equal to one upon V. तो v is equal to minus के one by sixty, one upon V आया पहले, और तो v is equal to आया माइनस के सिक्सटी सेंटीमीटर। माइनस साइन हमें ये बता रहा है कि जो इमेज बनेगी वो पोल से लेफ्ट हैंड साइड में बनेगी, क्योंकि इधर बनती तो इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में हो जाता पॉजिटिव, तो पॉजिटिव तो नहीं आया, we negative आया, नेगेटिव आया उसका मतलब इस साइड में बनेगी। और पोल से कितनी दूरी पर बनेगी, साठ सेंटीमीटर दूरी पर बनेगी। तो देखो ये फोर्टी है तो साठ यहाँ बियॉन्ड द ऑप्टिकल सेंटर बनेगी। एक तो इमेज यहाँ बन रही है, है ना, सिक्सटी सेंटीमीटर दूरी पर पोल से, ठीक है, पोल से सिक्सटी सेंटीमीटर की दूरी पर बन रही है। एक तो पार्ट यही हो गया। दूसरा पार्ट हमसे पूछ रहा है कि magnification ऑफ द इमेज, तो लीनियर magnification जो होता है, लीनियर magnification ऑफ इमेज जो होता है, एम बराबर height of image upon height of object is equal to minus के वी अपॉन यू होता है। मिरर है ये ध्यान रखना, लेंस में ये प्लस के वी अपॉन यू होता है, मिरर में माइनस के वी अपॉन यू होता है। हमसे एम पूछ रहा है, तो m is equal to minus का साइन तो फॉर्मूले में, वी की वैल्यू पुट करो तो माइनस के सिक्सटी और यू की वैल्यू पुट करो माइनस के थर्टी। तो देखो माइनस से ये वाला माइनस कट गया, ये कट गया, दोबारा तो माइनस के टू आया। माइनस साइन ये बता रहा है कि जो इमेज है वो रियल है, इमेज कैसी है, रियल है, और रियल है और इन्वर्टेड भी होगी, तभी तो एच आई और एच ओ अपोजिट साइन के होंगे, तभी तो आपका एम नेगेटिव आएगा। तो एच ओ तो पॉजिटिव दिख ही रहा है आपको, एच आई नेगेटिव में आएगा, और डबल टू होने का मतलब इसकी जो साइज है वो डबल आएगी बेटा ऑब्जेक्ट की हाइट की। तो ये इमेज का हाइट हो गई बेटा, ऐसे पूछा नहीं इमेज की हाइट, लेकिन टू टाइम्स होगी height of image height of object से, ये मतलब होता है टू टाइम्स, और नेगेटिव साइन बता रहा है कि वो रियल इमेज है। ठीक है, तो बस इतना ही बताना है आपको, पढ़ते रहिए और खुश रहिए।